आइए बात करते हैं दहाड़ती, वीर, बहादुर, पराक्रमिक और देशभक्त कौम, अक्सर सुर्खियों में रहने वाली कौम Gujjarkaum की। इस वीडियो के माध्यम से आप जानेंगे Gujjarkaum की उत्पत्ति, इनका रहन सहन, भारत देश में योगदान, धर्म परिवर्तन, मुस्लिम Gujjar, इनके द्वारा बोले जाने वाली भाषाएं इत्यादि। चलिए एक नज़र डालते हैं Gujjarjati के इतिहास पे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Infowledge में। अगर आप इसी प्रकार की और भी इंटरेस्टिंग और informative वीडियोस को देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को करिए प्रेस। चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। Gujjarsamaj के लोग प्राचीन काल से ही वीर और पराक्रमिक रहे हैं। Gujjarkaum बहादुर और देशभक्त कौम मानी जाती है। इन्होंने ज़रूरत पड़ने पर हमेशा देश की रक्षा की है। मुगल काल में भी Gujjar मुगलों के खिलाफ खड़े रहे। बात करें अगर Gujjar शब्द की तो संस्कृत के विद्वानों के अनुसार Gujjar शब्द एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ है शत्रु विनाशक। उत्पत्ति प्राचीन इतिहास के जानकारों के अनुसार Gujjar मध्य एशिया के कॉकस क्षेत्र से आए थे, जो कि अभी के आर्मेनिया और जॉर्जिया हैं, लेकिन इसी इलाके से आए आर्य योद्धाओं से अलग थे। कुछ इतिहासकार इन्हें विदेशी व हूणों का वंशज भी मानते हैं, परंतु इसका कोई ऐतिहासिक प्रमाण नहीं है। Gujjarjati के लोग आपको हिंदुस्तान, pakistan व अफगानिस्तान में देखने को मिलेंगे। बता दें आपको कि अफगानिस्तान के राष्ट्रगान में भी आपको Gujjarjati का नाम देखने को मिलेगा। बात करें अगर सिर्फ भारत की तो उत्तर प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, बिहार, महाराष्ट्र, दिल्ली में आपको मुख्य रूप से Gujjarjati के लोग देखने को मिलेंगे। रिलीजन की बात करें, हिंदुइज्म, इस्लाम, सिखिज्म, जैनिज्म चारों ही धर्मों में Gujjarjati के लोग पाए जाते हैं। Gujjarjati द्वारा बोले जाने वाली भाषाएं गुजरी, पंजाबी, गुजराती, राजस्थानी, मराठी, पश्तो, सिंधी, हिंदी, भोजपुरी, उर्दू। भारत में आने के बाद कई वर्षों तक यह योद्धा रहे और छठी सदी के बाद इन्होंने अपना साम्राज्य बनाना शुरू किया। बारहवीं सदी के बाद गुर्जरों का पतन होना शुरू हुआ, जिसके कारण वे कई शाखाओं में बट गए। कुछ जातियां राजपूत व ब्राह्मण में जाकर मिली, कुछ को मजबूरन धर्म परिवर्तन करना पड़ा और कई बची जातियां खेती और पशुपालन में लग गई। मुगलों द्वारा इनके धर्म परिवर्तन करवाने की ही वजह से आज इनकी संख्या इस्लाम धर्म में भी अच्छी खासी है। Gujjarjati के ऊपर कुछ स्थानों के नाम आपको हिंदुस्तान और pakistan में देखने को मिलेंगे। भारत का गुजरात राज्य जो कि Gujjarjati के नाम पर पड़ा है। गुजरात से पहले यह क्षेत्र लाट, सौराष्ट्र और कठियाबाद के नाम से जाना जाता था। pakistan के पंजाब में भी आपको गुजरात और रावलपिंडी में स्थित गुजरांवाला शहर गुर्जरों के नाम पर देखने को मिलेगा। उत्पत्ति Gujjar अभिलेखों के हिसाब से ये सूर्यवंशी या रघुवंशी हैं। प्राचीन महाकवि राजशेखर ने गुर्जरों को रघुकुल तथा रघुग्रामीणी कहा है और Gujjar नरेश महिपाल को दहाड़ता Gujjar बताया है। Mihirbhoj को Gujjar प्रतिहार वंश के सबसे बड़े शासक कहा जाता है। Gujjar प्रतिहार वंश क्या है, कब से कब तक चला, यह एक अलग टॉपिक बनता है, इसके लिए अलग से एक वीडियो बना दिया जाएगा। दोस्तों ये था Gujjarjati का इतिहास। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और भी informative वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए।